नमस्कार and I welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now India के नेबरहुड में, इंडिया के पड़ोस में जो दो इस्लामिक कंट्रीज हैं, Iran और pakistan, दोनों के रिलेशंस बहुत ज़्यादा खराब हो चुके हैं आपस में। pakistan ने रिसेंटली ये कहा कि ये अपना Ambassador Iran में इसको वापस बुला रहे हैं और जो Iran का Ambassador है इन pakistan, उसको कह दिया कि जल्दी से पैकिंग करो और वापस Iran में जाओ। ये यहाँ पे आप देख पाओगे day after unprovoked missile strike. ये मैं आपको एक प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ कि रिसेंटली Iran ने एक मिसाइल अटैक किया है pakistan के बलूचिस्तान प्रोविंस में। रीज़न उसका मैंने आपको बताया है कि pakistan में कई आतंकवादी संगठन हैं, वो Iran को तोड़ना चाहते हैं। जिस तरीके से pakistan में बलूचिस्तान नाम का एक प्रोविंस है, Iran का भी खुद का एक बलूचिस्तान नाम का प्रोविंस है। तो pakistan के ग्रुप चाहते हैं कि Iran का जो बलूचिस्तान है ये टूट कर एक अलग देश बन जाए, तो उनको रोकने के लिए Iran ने मिसाइल बरसाए हैं pakistan पर। नाउ pakistan का कहना यह है कि Iran की इस फायरिंग में किसी आतंकवादी संगठन को कोई नुकसान नहीं हुआ, बस दो मासूम बच्चों की जान गई है, ये pakistan का क्लेम है। Now again ये कितना सच है कितना नहीं है ये मैं कंफर्मेशन के साथ कह नहीं सकता, बस pakistan ये अभी के लिए बता रहा है दुनिया को। और बार बार देखिए pakistan एक चीज रिपीट कर रहा है कि we reserve the right to respond. Now ये मुझे देखना है, यहाँ पर ये कोई बेवकूफ़ी तो नहीं कर बैठेंगे। आपको याद होगा हमने जब बालाकोट पे अटैक किया था उसके बाद पाकिस्तानी एयरफोर्स ने भी थोड़ा बहुत कुछ करने की कोशिश करी थी। तो क्या pakistan की एयरफोर्स, इनकी जो मिलिट्री है, क्या ये Iran में भी कुछ करके आएंगे या कुछ Iran को धमकी देंगे? अभी के लिए तो जो इनके Ambassador हैं सिर्फ उनको बाहर निकाला है, बट ये मैं आपको बता दूं दुनिया के लिए एक बहुत ही बड़ा एक चर्चा का विषय बना हुआ है कि pakistan क्या करेगा Iran के साथ। इस पर न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक पूरा आर्टिकल पब्लिश किया, वहां पे इन्होंने डिस्कस किया है कि pakistan के पास ऑप्शंस क्या क्या हैं। अगर pakistan रिटेलिएशन करता है तो आप मान के चल लीजिए pakistan के दो फ्रंट ओपन हो जाएंगे, एक इंडिया के अगेंस्ट, एक Iran के अगेंस्ट। मिडल ईस्ट का क्राइसिस और ज़रा बदतर हो जाएगा। pakistan क्या ये अफोर्ड कर पाएगा नहीं कर पाएगा देखना होगा। न्यूयॉर्क टाइम्स के अलावा अमेरिका के कई न्यूज़ आउटलेट में तो ना कई जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट ये भी कह रहे हैं कि pakistan की जो अभी करंट एस्टैब्लिशमेंट है, जो इनकी आर्मी वगैरह है, ये बहुत हद तक अमेरिकन इन्फ्लुएंस के अंडर काम कर रही है, ये बात तो तय है। इमरान खान ने यूएसए के अगेंस्ट बोला, जेल में डाल दिया उनको, उनकी पार्टी को आपके सामने ये तहस नहस कर दिया गया, उस आदमी का पूरा पॉलिटिकल करियर डिस्ट्रॉय कर दिया। तो क्या पॉसिबिलिटी है कि यूएस pakistan के जरिए Iran पर कुछ प्रेशर डलवाएगा? और मैं आपको ये बता दूं, ये कंप्लीटली इम्पॉसिबल नहीं है। pakistan को रिसेंटली Iran ने एक रीजन दे दिया है मिलिट्री एक्शन लेने का।
मैं सरप्राइज बिल्कुल नहीं होऊंगा अगर यूएस हमेशा की तरह फिर से pakistan को एज ए पपेट इस्तेमाल करे, pakistan को मिलिट्री इनपुट्स दे, pakistan को कुछ वेपनरी भी दे और pakistan उसके बदले में Iran के साथ जो इनकी बॉर्डर है वहां पर कुछ ना कुछ एक्शन करे जिससे Iran की जो मिलिट्री है ये बिजी हो जाए। It can very much happen. और ऑब्वियसली यहाँ पे आपका एक सवाल ये भी आएगा कि Iran और pakistan में से मिलिटरीली ज़रा स्ट्रॉन्ग कौन है। देखिए, ये एक बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन है। pakistan की आबादी डेफिनेटली बहुत बड़ी है कंपेयर टू Iran, दुगनी से ज़्यादा है। pakistan की आबादी 22-23 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी है और Iran की आबादी आप अगर देखें तो आज भी 8.5 करोड़ के आसपास है, 9 करोड़ से तो कम ही है डेफिनेटली। तो Iran के पास एक तो आबादी कम है, उसके अलावा आप अगर ग्लोबल फायर पावर रैंकिंग देखें 2024 की जो रैंकिंग है रिसेंटली रिलीज करी गई है, टॉप 4 में कोई बड़ा बदलाव नहीं आया है। नंबर 1 पे यूएस, नंबर 2 पे रशिया, नंबर 3 पे चाइना, नंबर 4 पे रशिया ही है। मगर उसके नीचे हम देख रहे हैं चेंजेस आ रहे हैं, जैसे कि नंबर 5 पे अब साउथ कोरिया पहुंच चुका है, नंबर 6 पे यूके है, नंबर 7 पे जापान आ चुका है, टर्की नंबर 8 पे आ चुका है और यहाँ पे आप देखोगे pakistan अब रैंक 9 पे है। Iran देखिए pakistan से बहुत पीछे नहीं है। अगर pakistan की रैंक 9 है तो Iran की रैंक 14 है। तो यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, देखिए Iran की जो मेन स्ट्रेंथ है वो ये है कि इनके पास बैटल एक्सपीरियंस है। pakistan की आर्मी बिल्कुल साइज में बड़ी है मगर बहुत ज़्यादा करप्ट है। करप्शन pakistan की आर्मी में रैम्पेंट है। एक मॉरली डिफीटेड आर्मी है pakistan की इंडिया के अगेंस्ट। बहुत बार ये वॉर हार चुके हैं। कोई आप कह लीजिए हिस्ट्री में कोई मेजर वॉर pakistan की मिलिट्री ने जीती नहीं है। वहाँ पे pakistan की जो जनता है, जो आम पब्लिक है, वहाँ पे pakistan की आर्मी के लिए एक कहावत कॉमन है, जंग कदी जीती नहीं, इलेक्शन कदी हारिया नहीं। मतलब कि कभी इलेक्शन इन्होंने हारा नहीं, क्योंकि इलेक्शन ये लोग धांधली से करवा लेते हैं, उसके बाद जो इनको जितवाना होता है, जिस आदमी को जितवाना होता है उसे आगे प्रमोट कर देते हैं एज द प्राइम मिनिस्टर, मगर कभी जंग जीत नहीं पाते। वेरास Iran के केस में it is completely opposite. Recently जिस तरीके से यूएसए ने सुलेमानी को मारा और पूरा Iran एक तरीके से इकट्ठा होकर अपने स्लेन जनरल के पीछे खड़ा था, रो रहा था उसके लिए, वो देख के मुझे लगता नहीं है कि Iran में जज्बे की कमी है। अगर हम बात करें ओवरऑल मोरल बूस्ट की और ओवरऑल जज्बे की, तो Iran एक बहुत ही ज़रा स्ट्रॉन्ग कंट्री है। और अगर pakistan, अगेन ये सब बातें मैं इसलिए ही कर रहा हूँ क्योंकि pakistan की तरफ से बार बार ये बात करी जा रही है कि reserve the right to respond. तो pakistan ने अगर मिलिटरीली रिस्पॉन्ड कर दिया, I don't think that will end well for Pakistan. Iran कम आबादी के साथ भी ना बहुत ज़्यादा हैवी मिलिट्री डैमेज पहुंचा सकता है pakistan को। और ऑब्वियसली इससे इंडिया के सामने भी ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं जब pakistan की जो मिलिट्री है बिजी हो जाएगी Iran के आसपास। Obviously it will open a lot of options for India. दूसरी तरफ ना मैं एक बात ये भी नोटिस कर रहा हूं कि कोई सरप्राइज की बात नहीं होगी कि इस अटैक के बाद जो भी Iran ने अटैक किया है pakistan की धरती पर, इसके बाद हो सकता है कि एक और अटैक Iran कर दे कुछ हफ्तों में या फिर कुछ महीनों में। मैं बिल्कुल सरप्राइज नहीं होऊंगा और हो सकता है कि ये अटैक और बड़ा भी हो। रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ, इस वक्त Iran की जो सरकार है ना, उन्होंने सिक्योरिटी को टॉप से भी टॉप प्रायोरिटी पे रखा है। उन्होंने कहा है कि this is the most important thing for us. Iran ने पिछले कुछ दिनों में ना सिर्फ pakistan, इराक को और इवन सीरिया को भी बॉम्ब किया है। यहां पर आप देख पाओगे Iran strikes Syria, Iraq, Pakistan as Middle East tension spike. Iran basically आज के समय ना तैयार बैठा है कि किसको पिटना है, आ जाओ, मतलब जिसको आज मतलब चाहिए कुछ, अगर you want some get some वाली आज के समय नीति है Iran की। और अगर आप ये पूछ रहे हैं अच्छा ठीक है ये तो समझ में आ गया कि Iran ने pakistan पे आक्रमण इसलिए किया है क्योंकि pakistan में आतंकवादी संगठन है जो Iran का ये वाला जो हिस्सा है, जो Iran का बलूचिस्तान का पार्ट है, उसको तोड़ना चाहते हैं, अंडरस्टैंडेबल। मगर ये इराक सीरिया को क्यों मारा? क्योंकि देखिए Iran का ये मानना है कि यहाँ पर इजरायली स्पाई बेस है। ये मैं आपको ऐसे आपको पहले बता चुका हूँ कि Iran ने इराक पर अटैक किया था, मगर ये जो अटैक है रिसेंटली सीरिया पर भी किया गया था। तो Iran is going just hyper nationalistic right now, और pakistan के लिए बेस्ट केस यही होगा कि चुपचाप ये लोग बैठे रहे, Ambassador को निकाल दिया, बस वहीं तक बात रखे। अगर pakistan ने मिलिटरीली इस वक्त जो Iran जिस आप कह लीजिए मेंटालिटी के साथ बैठा है कुछ करने की कोशिश करी, by God Iran can literally destroy Pakistan in days. तो इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ और डेवलपमेंट्स आती है इन द फ्यूचर, तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियोस लाता रहूंगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे सवाल ही पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में किस कंट्री ने यह कहा है कि हम अपने देश में एक ग्लोबल पीस समिट करेंगे ऑर्गेनाइज, जिससे रशिया यूक्रेन वॉर समाप्त हो जाए, कुछ निवारण यहाँ पे हो, दुनिया को रिलीफ मिले। तो बताइए यहाँ पर ग्लोबल पीस समिट रिसेंटली किस कंट्री ने कहा है कि हम करेंगे ऑर्गेनाइज रशिया यूक्रेन युद्ध को समाप्त करने के लिए। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, स्विट्जरलैंड, फ्रांस, इंडिया या फिर यूके। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। कि अभी Unacademy की 50% जो सेल है ये एक्टिवेट हो चुकी है। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको ये लिंक मिल जाएगा यूपीएससी का, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एटीन्थ जैन का ये सेल का यहाँ पे ऑफर चल रहा है। ये जो ऑफर है यहाँ पे डिस्काउंट का 50% डिस्काउंट का, इसको अवेल करने के लिए कोड यहाँ पर यूज़ करिए *PD10 और आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। सो इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.